नमस्ते मेरे प्यारे बच्चों, मैं सीमा सिंह Anand tutorial में आपका स्वागत करती हूँ। बच्चों, आज की पाठशाला में हम कक्षा आठवीं विषय सामान्य विज्ञान। बच्चों, सामान्य विज्ञान में आज हमारा पाठ 2 स्वास्थ्य और रोग। तो बच्चों, आज हम पाठ 2 के स्वाध्याय करने वाले हैं। ठीक है बच्चों, तो चलो हम अपना स्वाध्याय शुरू करते हैं। प्रश्न पहला, अंतर स्पष्ट करो। पहला अंतर, संक्रामक और असंक्रामक रोग। तो चलो बच्चों, सबसे पहले संक्रामक रोग। वे रोग जो संक्रमित रोगी व्यक्ति से स्वस्थ व्यक्ति में स्थानांतरित होते हैं उन्हें संक्रामक रोग कहते हैं। अभी असंक्रामक रोग, वे रोग जो संक्रमित रोगी व्यक्ति से स्वस्थ व्यक्ति में स्थानांतरित नहीं होते उन्हें असंक्रामक रोग कहते हैं। दूसरा संक्रामक रोग, दूषित हवा, पानी, अन्य अथवा वाहक कीटक अथवा प्राणियों के द्वारा संक्रामक रोगों का प्रसार होता है। असंक्रामक रोग, असंक्रामक रोगों का प्रसार किसी भी माध्यम से नहीं होता है। तीसरा, जीवाणु, विषाणु अथवा किसी अन्य प्रकार के आदिजीवी से संक्रामक रोग का संक्रमण होता है। इस प्रकार के संक्रामक रोगों के लक्षण शीघ्र ही दिखाई देते हैं। असंक्रामक रोग, तीसरा, असंक्रामक रोग कुछ अनुवांशिक कारण, शरीर के चयापचय प्रक्रिया में बाधा उत्पन्न होने के कारण अथवा पोषक द्रव्यों में कमी होने के कारण होते हैं। ये रोग धीरे धीरे क्रमशः वृद्धि करते हैं। इनके लक्षणों को तत्काल पता नहीं चलता है। अभी संक्रामक रोग का चौथा पॉइंट, संक्रामक रोगों के उपचार के लिए प्रतिजैविक अथवा कीटक आदि जीवी रोग तंतुओं के वाहकों को नष्ट करने के लिए कृमिनाशक दवाइयाँ उपलब्ध है। उदाहरण, क्षय रोग, पीलिया, कुष्ठ रोग, सर्दी, खांसी इत्यादि।
अभी असक असंक्रामक रोग में चौथा पॉइंट, असंक्रामक रोगों के उपचार के लिए प्रतिजैविकों का उपयोग नहीं किया जा सकता है। इन रोगों का उचित उपचार करना पड़ता है। उदाहरण मधुमेह, कर्क रोग, हृदय रोग इत्यादि। प्रश्न दूसरा, असंगत शब्द पहचानो। इसमें हमें असंगत शब्द को पहचानना है। तो पहला क्या है? मलेरिया, पीलिया, हाथी रोग, डेंगू। इसका उत्तर है पीलिया। अन्य सभी रोग वाहक मच्छर के कारण होते हैं। दूसरा, प्लेग, एड्स, हैजा, क्षय। उत्तर एड्स। अन्य सभी रोग जीवाणुजन्य रोग है। अब हमारा अगला प्रश्न, एक से दो वाक्य में उत्तर लिखो। प्रश्न पहला, संक्रामक रोग फैलाने वाले माध्यम कौन-कौन से हैं? तो इसका उत्तर है संक्रामक रोग दूषित हवा, पानी, भोजन अथवा कीटक प्राणी तथा मानव जैसे वाहक माध्यम द्वारा फैलते हैं। प्रश्न दूसरा, पाठ के अतिरिक्त कौन से असंक्रामक रोगों के नाम तुम बता सकते हो? उत्तर, अस्थमा, मोतियाबिंदु, किडनी के रोग जैसे किडनी में पत्थर तथा किडनी का कार्य ना करना, संधिवात, वृद्धावस्था में होने वाला अल्जाइमर रोग, उच्च रक्तदाब, माइग्रेन इत्यादि। प्रश्न तीसरा, मधुमेह तथा हृदय रोग के प्रमुख कारण कौन-कौन से हैं? उत्तर, अनुचित जीवन शैली, असंतुलित आहार, व्यायाम की कमी, अत्यधिक मानसिक तनाव तथा अवसाद, हार्मोन के स्राव में असंतुलन इत्यादि मधुमेह तथा हृदय रोग होने के प्रमुख कारण है। प्रश्न चौथा, तो क्या निष्पन्न होगा? तो क्या टाल सकोगे? तो किन से रोगों पर नियंत्रण होगा? पहला, पानी उबालकर व छानकर पीना। तो इसका उत्तर है बच्चों, जब पानी को उबाला जाता है तब पानी में स्थित सभी रोगों का प्रसार करने वाले रोगाणु नष्ट हो जाते हैं। विभिन्न प्रकार के रोग जैसे हैजा, आंत्रशोथ, पेचिश, प्रवाहिका, पीलिया, विषम ज्वर इत्यादि जलजन्य रोगा रोगाणुओं के द्वारा होते हैं। पानी को उबालकर पीने से इन सभी रोगों से बचा जा सकता है। यदि पानी को उबालकर पिया जाए तो हम निमेटोड ड्रैकुकुलस नामक रोगाणु के संक्रमण से बच सकते हैं। इस रोगाणु के कारण हमें नारू, बाला नहरुआ रोग भी हो सकता है। पानी को उबालकर तथा छानकर पीने से इस प्रकार के संक्रमण से होने वाली महामारी पर भी नियंत्रण किया जा सकता है। दूसरा, धूम्रपान, मद्यपान ना करना। धूम्रपान और मद्यपान करना दोनों भयंकर रोग है। मदिरा पीने से यकृत के विकार उत्पन्न होते हैं। मदिरा के व्यसन से व्यक्ति कुपोषित हो जाती है। उनकी मानसिक तथा मनोवैज्ञानिक स्थिति अपसामान्य हो जाती है। मद्यपान के कारण सामाजिक और पारिवारिक वातावरण दूषित हो जाता है। धूम्रपान करना कर्क रोग, कैंसर को आमंत्रण देना है। बीड़ी अथवा सिगरेट में निकोटीन नामक विषैला द्रव होता है। निकोटीन विषैली ही नहीं बल्कि कैंसरजन्य, कर्क रोगजन्य द्रव्य है। धूम्रपान करने वाले व्यक्तियों में मुख, गला, फेफड़ा तथा श्वसन नलिका का कर्क रोग होना एक सामान्य सी बात है। धूम्रपान करना तथा मद्यपान करना व्यसनाधीनता को बढ़ावा देते हैं। अतएव धूम्रपान करना तथा मद्यपान करना हमेशा ही टालना चाहिए। तीसरा, नियमित रूप से संतुलित आहार लेना तथा व्यायाम करना। उत्तर, नियमित रूप से संतुलित आहार का सेवन करने से स्वास्थ्य अच्छा रहता है। संतुलित अथवा स्वास्थ्यवर्धक आहार का सेवन करने से व्यक्ति की रोग प्रतिकारक क्षमता अथवा रोग से लड़ने की क्षमता में वृद्धि होती है। इससे प्रत्येक व्यक्ति लगातार किसी भी संक्रमण से स्वयं को बचा सकता है। इसके अतिरिक्त व्यक्ति का मानसिक स्वास्थ्य भी बढ़िया हो जाता है। उच्च कैलोरी वाले जंक फ़ूड ना खाने से हृदय रोग, मधुमेह, मोटापा इत्यादि रोगों को टाला जा सकता है। नियमित व्यायाम करने से रक्त परिसंचरण में सुधार होता है। नियमित रूप से व्यायाम तथा संतुलित आहार का सेवन करने से गलत जीवन शैली से उत्पन्न कई विकारों को भी रोका जा सकता है। इस प्रकार प्रत्येक व्यक्ति को इन सभी अच्छी आदतों को अपनाना चाहिए। चौथा, रक्तदान के पूर्व रक्त की उचित जांच करना। उत्तर, रक्त समूह सीमित होते हैं। रक्तदान के समय रक्तदाता तथा रक्त प्राप्तकर्ता के रक्त समूह का अच्छी तरह मिलान करना चाहिए, अन्यथा रक्त प्राप्तकर्ता के शरीर में रक्त का संपुंजन होने से रक्त प्राप्तकर्ता की मृत्यु भी हो सकती है। संक्रमित रक्त से स्वस्थ व्यक्ति के शरीर में हेपेटाइटिस बी अथवा एड्स के जीवाणुओं का संचार हो सकता है। इस प्रकार के रोगों का संचार रोकने के लिए रक्तदान के पूर्व रक्त की जांच कर लेनी चाहिए। अगला प्रश्न पाँच, परिच्छेद पढ़कर प्रश्नों के उत्तर दो। गौरव तीन वर्ष का है। वह और उसका परिवार सामान्य बस्ती झोपड़पट्टी में रहते हैं। सार्वजनिक शौचालय उसके घर के पास है। उसके पिताजी को मद्यपान करने की आदत है। उसकी माताजी को संतुलित आहार का महत्व पता नहीं है। उपयुक्त स्थिति में गौरव को कौन कौन सी बीमारियां हो सकती है? तो हमारा पहला प्रश्न है कि उपयुक्त स्थिति में गौरव को कौन कौन सी बीमारियां हो सकती है? तो इसका उत्तर है, गौरव एक ऐसे क्षेत्र में निवास करता है जहां साफ सफाई का अभाव है। उसके घर के समीप सार्वजनिक शौचालय स्थित है। इससे यह पता चलता है कि गौरव को अनेक संक्रामक रोगों से लड़ना होगा। चूँकि उसके पिता मदिरापान के आदी है, इसलिए उसके घर में हमेशा पैसे की किल्लत होगी। उसे पर्याप्त मात्रा में संतुलित आहार नहीं मिल पाएगा। इस प्रकार उसके दैनिक आहार में हमेशा आवश्यक जीवन सत्व तथा खनिज की कमी बनी रहेगी। इससे भी अधिक उसकी माता संतुलित आहार तथा स्वास्थ्य के महत्व से अभिज्ञ है। इससे गौरव कुपोषित हो जाएगा तथा उसके शरीर की रोग प्रतिकारक क्षमता कम हो जाएगी। खराब आर्थिक स्थिति तथा पिताजी की व्यसनाधीनता घर में तनाव उत्पन्न करेगी। इस कारण गौरव को विभिन्न प्रकार के रोगों का संक्रमण हो सकता है। चूँकि गौरव का घर शौचालय के समीप है, अतः रोगाणु उसके घर के आसपास स्थित होंगे। इन रोगाणुओं द्वारा गौरव संक्रमित हो सकता है। वह हमेशा रोगी बना रहेगा। उसे पेट के रोग जैसे पेचिश, अतिसर, पीलिया, हैजा, अंतशोथ इत्यादि रोग होते रहेंगे। अब दूसरा प्रश्न है, उसे तथा उसके अभिभावकों को तुम क्या मदद करोगे? उत्तर, सर्वप्रथम हम गौरव के लिए स्वास्थ्यवर्धक तथा संतुलित आहार की व्यवस्था करेंगे, जिसमें फल, साग सब्जी, दूध इत्यादि विद्यमान हो। उसकी माता को संतुलित आहार का महत्व बताएंगे। उसके घर के आसपास का परिसर साफ सुथरा तथा स्वास्थ्यवर्धक होना चाहिए। भोजन ढका हुआ होना चाहिए ताकि भोजन को घर की मक्खियाँ दूषित ना कर सके। कीटनाशक दवाइयों का प्रयोग उसके घर के फर्श को धोकर साफ करेंगे ताकि घर से मक्खियों तथा तिलचट्टों को नष्ट किया जा सके। उसके पिता को मदिरा अथवा शराब उन्मूलन केंद्र ले जाएंगे। उसके पिता की मदिरा पान करने की आदत को छुड़वाने का प्रयास करेंगे। प्रश्न तीसरा, गौरव के पिताजी को कौन सी बीमारी होने की संभावना है? उत्तर, गौरव के पिता को यकृत तथा किडनी के रोग होने की संभावना है। प्रश्न छठा, नीचे दिए गए रोगों के प्रतिबंधात्मक उपाय लिखो। पहला, डेंगू। उत्तर, एडिस इजिप्ती नामक मच्छर के काटने से डेंगू रोग का संक्रमण अथवा प्रसार होता है। यह रोग फ्लेविवायरस वर्ग के डेन एक दो विषाणु के कारण होता है। जहाँ भी पानी इकट्ठा होता है वहाँ मच्छर अंडे देते हैं तथा उनकी वृद्धि के लिए पोषक वातावरण निर्मित होने पर उनकी संख्या में वृद्धि होती है। इसलिए किसी भी स्थान पर पानी इकट्ठा नहीं होने देना चाहिए। इस प्रकार यह डेंगू की रोकथाम सबसे महत्वपूर्ण प्रतिबंधात्मक उपाय है। एडिस इजिप्ती नामक मच्छर का निवास मानव निर्मित टंकी तथा स्वच्छ पानी में होता है। इस कारण टंकी में स्थित पानी को खाली कर देना चाहिए अथवा टंकी को ढककर रखना चाहिए। अपनी रोग प्रतिकारक क्षमता बढ़ाना भी डेंगू रोग से बचाव का एक उपाय है। दूसरा, कर्क रोग। उत्तर, कर्क रोगजन्य पदार्थों का उपयोग न करना ही कर्क रोग का महत्वपूर्ण प्रतिबंधात्मक उपाय है। कर्क रोग उत्पन्न करने वाले पदार्थों जैसे तंबाकू, गुटखा, धूम्रपान, सिगरेट, बीड़ी, मदिरा इत्यादि से दूर रहना चाहिए। विकिरण से भी कर्क रोग हो सकता है, अतः विकिरण उत्पन्न करने वाले पदार्थों से भी हमेशा दूर रहना चाहिए। नियमित आहार पर उचित नियंत्रण रखना, नियमित व्यायाम तथा मानसिक संतुलन बनाए रखना इत्यादि आवश्यक उपाय है। इस प्रकार के कर्क रोग जैसे गर्भाशय के मुख के कर्क रोग का टीका उपलब्ध है। तीसरा, एड्स। उत्तर, जब रक्तदान करना हो तो सर्वप्रथम रक्त में एचआईवी विषाणु की उपस्थिति की जांच कर लेनी चाहिए। उपयोग की गई सुई, सिरिंज इत्यादि का पुनः उपयोग नहीं करना चाहिए। रक्त, रक्त उत्पाद तथा शरीर की तरलता से एड्स रोग के एचआईवी विषाणु शरीर में प्रवेश करते हैं। इस कारण एड्स की रोकथाम के लिए हमें सतर्क रहना चाहिए। असुरक्षित शारीरिक संबंधों से एड्स सबसे अधिक फैलता है, अतः सभी लोगों को असुरक्षित शारीरिक संबंधों से बचना चाहिए। इस प्रकार एड्स तथा एचआईवी के बारे में जागरूकता फैलाना ही एड्स रोग का सबसे महत्वपूर्ण प्रतिबंधात्मक उपाय है। प्रश्न सातवां, महत्व स्पष्ट करो। पहला, संतुलित आहार। उत्तर, जिस आहार में सभी आवश्यक पोषक तत्व संतुलित अनुपात में होते हैं, ऐसे आहार को संतुलित आहार कहते हैं। संतुलित आहार का सेवन करने से किसी भी व्यक्ति का कुपोषण दूर किया जा सकता है। संतुलित आहार में जीवन सत्व और खनिजों की उचित मात्रा होने से व्यक्ति की रोग प्रतिकारक क्षमता बढ़ जाती है। शरीर की रोग प्रतिकारक क्षमता में वृद्धि होने से कुछ रोगों की रोकथाम की जा सकती है। त्रुटिपूर्ण जीवन शैली तथा असंतुलित आहार रक्तदाब, मधुमेह अथवा हृदय रोग इत्यादि रोगों को उत्पन्न कर सकता है। अपने स्वास्थ्य तथा शरीर को सुदृढ़ बनाए रखने के लिए हमें संतुलित आहार लेना चाहिए। दूसरा, व्यायाम योगासन। उत्तर, व्यायाम तथा योगासन करने से हमारे शरीर में रक्त का परिसंचरण अच्छी तरह से होता है। शरीर तथा अस्थि संधि लचीले बने रहते हैं। मानसिक तनाव घट जाता है।
अनिद्रा, संधिवात, अपचन तथा कुछ अन्य विकारों से भी बचा जा सकता है। प्रत्येक व्यक्ति जो नियमित रूप से व्यायाम करता है वह व्यसनाधीनता से बचा रहता है। योग करने से हार्मोन, प्रकिण्व इत्यादि के स्तर में संतुलन बना रहता है। प्राणायाम के द्वारा श्वसन पर नियंत्रण करने से श्वसन संबंधी तथा रक्त परिसंचरण संबंधी विकारों को रोका जा सकता है। प्रश्न आठवां, सूची बनाओ। पहला, विषाणुजन्य रोग। उत्तर, एड्स, पीलिया, इन्फ्लुएंजा, रेबीज, पोलियो। दूसरा, जीवाणुजन्य रोग। उत्तर, विषम ज्वर, क्षय रोग, हैजा, कुष्ठ रोग। तीसरा, कीटकों द्वारा फैलने वाले रोग। उत्तर, मलेरिया, डेंगू, हाथी पांव रोग। चौथा, आनुवंशिकता के कारण होने वाले रोग। उत्तर, मधुमेह, हीमोफीलिया, मांसपेशियों का दुष्पोषण।